नमस्कार। हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में हर साल 60 लाख से ज़्यादा मौतें तंबाकू खाने से होती हैं और तंबाकू में निकोटिन होता है। क्या है निकोटिन? तंबाकू की कई प्रजातियाँ होती हैं। निकोटिन टेबेकम प्रजाति के पौधे से निकलने वाला निकोटिन पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तंबाकू का नशा निकोटिन के ही कारण होता है और ये शरीर के हमारे जो महत्वपूर्ण अंग होते हैं, उन पर ही अटैक करता है। कैंसर, वो भी एक इसी की बहुत बड़ी वजह है। तंबाकू में सात हज़ार से भी ज़्यादा केमिकल्स होते हैं, जिसमें से 200 से ज़्यादा ऐसे केमिकल होते हैं जो हमें सिर्फ़ नुकसान पहुंचाते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड, arsenic, oxygen cyanide, benzene, ये सभी केमिकल कैंसर होने की वजह है। जो लोग पाइप, सिगार, सरती, सिगरेट, बीड़ी, चिलम, हुक्का रोज पीते हैं, उन्हें मुँह का, जीभ का, गले का कैंसर होना कोई बड़ी बात नहीं है। चांसेस ज़्यादा रहते हैं, सेवेंटी परसेंट लोगों के लंग्स ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तंबाकू पान वाला हो, गुटखा हो या किसी भी रूप में आप तंबाकू का सेवन करें, नाइन्टी परसेंट लोगों को मुँह का कैंसर हो ही रहा है। पचास परसेंट से ज़्यादा लोगों को हार्ट अटैक आ रहे हैं। इतने लंबे समय तक अगर आप तंबाकू खाते ही रहेंगे तो जानिए कोरोनरी आर्टरीज़ वगैरह में ब्लॉकेज तो होना कोई बड़ी बात नहीं है। और बैड कोलेस्ट्रॉल और जब ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण बीपी बढ़ जाता है, और उसका नतीजा क्या है? Brain stroke, brain attack. Brain stroke से मरने वालों की मरीजों की संख्या दिन पर दिन अब बढ़ती ही जा रही है। ये जानना ज़रूरी है कि लत कैसे लगती है। ब्लड में जब निकोटिन का लेवल कम होने लगता है तो गुटखा तंबाकू खाने वाला व्यक्ति चिड़चिड़ा हो जाता है, बिना मतलब से गुस्सा शोर करता है, उसका किसी काम में मन नहीं लगता, दुनिया उसे बेकार नज़र आने लगती है, एक अजीब सी बेचैनी रहती है, एक डर उसके अंदर आ जाता है। फिर क्या उसका बीपी बढ़ जाता है, साँसें तेज हो जाती हैं और हार्ट अटैक आ सकता है, और फिर तंबाकू खाने के लिए वो मजबूर हो जाता है और ये सिलसिला रोज ही चलता रहता है। तंबाकू की लत कैसे छुड़ाएं? तंबाकू की लत छुड़ाने के लिए आप मेंटली पहले तैयार होइए। विड्रॉल सिंड्रोम का सामना तो आपको करना ही पड़ेगा। इतना आसान नहीं है इसे छोड़ना, हाँ, लेकिन मुश्किल भी नहीं है। आप इसे छोड़ सकते हैं, सिर्फ दृढ़ निश्चय करना होगा। धीरे धीरे छोड़ने से काम नहीं चलेगा, एकदम छोड़ना होगा। उसके बदले आप रोज़ किशमिश खा सकते हैं, अंगूर का सेवन कर सकते हैं, इलायची, सौंफ, मिश्री वगैरह का पाउडर बना के आप अपने पाउच में भर के रख सकते हैं। तो फिर क्या सोचा है आपने?